सुभा होने पर महारिशी विश्वमित्र ने श्री राम के स्नान आदी के बाद शुद्ध होने पर उन्हें अपने पास पुला कर अपने सामने बैठाया था और बड़ी ही प्रसंदता के साथ उन्हें अपने सभी अस्त्रों और शष्ट्रों के बारे में उद्देश दिया थ थे महारिशी विश्वा मित्र के जब करने से वे सभी प्रजापदी कुशाश्व के पुत्र परम पूज्य दिव्य अस्त्र भगवान श्री राम के सामने प्रकट हो गए और हात जोड़कर भगवान श्री राम से यह बोले थे कि है रगुणन्दन हम सभी आपके आदिन हैं आप हमसे जो जो सेवा लेना चाहेंगे हम सब करने को तैयार हैं उन महान प्रभाव शाली अस्त्रों और शश्त्रों के इस परकार कहने पर भगवान श्री राम बड़े ही प्रसन हुए थे और उन्हें घ्रेन करते हुए अपने हातों इस्पर्श करते हुए यह बोले थे कि आप सभी मेरे मन में निवास करें भगवान राम का ये आदेश सुनकर सभी अस्त्र शेश्ट्र अंतर्ध्यान होकर भगवान श्री राम के मन में प्रवेश कर गए थे इस प्रकार सारे अस्त्र शष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष जी के दर्शनी आश्रम के पहुंच गए थे महारिशी विश्वामित्र जी के उस रोमांचकारी आश्रम को देखकर भगवान श्री राम ने महर्शी से यह पूछा था कि भगवन यह सगन विरक्षो म्रगो तथा मधुर शब्दों वाले पक्षियों से भरा हुआ मनुहर आश्रम किसका है पता नहीं क्यूं इसके विश्वा में जानने के लिए मेरे मन में उत्रकंटता हो रही है तब महारिशी विश्वामित्र जी ने श्री राम और लक्ष्मन जी को उस आश्रम के बारे में बताते हुए यह कह था कि पूर्व काल में भगवान का निश्चे किया था जिस समय भगवान विश्णु जी अपने आश्रम में लीन थे उसी समय विरूचन कुमार राजा बली ने समस्त देवताओं और मुरुद्गणों को पराजित करके उनका राज्य अपने अधिकार में कर लिया था तबगनी देव ने इस आश्रम में आ जारी रखते हुए राजा बली के विनाश के विशय में सोच ही रहे थे कि उसी बीच महर्शी कश्यप जी अपनी पतनी अधिती के साथ अपने एक हजार वर्ष के तब को समाप्त करके इस आश्रम में भगवान विश्णु जी के पास आये थे और भगवान विश्णु जी भगवान विश्णु जी से यह याचना की थी कि आप मेरे और अधिती के पुत्र रूप में जन्मले जिससे आप हमारे पुत्र इंद्र के छोटे भाई बनकर शोक से पीडित हुए सभी देवताओं की सहयता करें उसके बाद विश्णु जी महर्शी कश्यप की पतनी अध पर राजा बली से तीन पग भूमी मांग ली थी भगवान विश्णु ने अपने तीनों पग में प्रत्वी आकाश तथा पाताल को नाप लिया था और तब राजा बली से यह कहा था कि मैं अपना तीसरा पग कहा रखूं भगवान विश्णु जी का वह विक्राल रूप देखकर राजा बली उनके सामने नत्मस्तक होकर बैठ गए थे और उनसे यह विंति की थी कि वह अपना तीसरा पग उसके मस्तक पर रखते इस प्रकार वामन रूपी भगवान विश्णु जी ने अपना तीसरा पग राजा बली के मस्तक पर रखकर उसका अंत कर दिया था और तीनों लोकों को इंद्र को वापस लटा दिया था। यह बता कर महरशी विश्ताम परजी ने भगवान शिरीराम और लख्ष्मन जी से यह कहा था कि भगवान विश्णुजी की किरपा से यह आश्रम गया है यह आश्रम सभी परकार के दुख और शोक का नाश करने वाला है। उन्ही भगवान वामन में मेरी भक्ती होने के कारण इस आश्रम को अभी मैं भक्ती में लेता हूं।